How Not to Die by Michael Greger. Detailed chapter explanations in Hindi अध्याय एक। हृदय रोग से कैसे न मरें। इस अध्याय में डॉक्टर Michael Greger बताते हैं कि हृदय रोग का मुख्य कारण क्या है और कैसे इसे रोका जा सकता है। हृदय रोग दुनिया भर में मृत्यु का प्रमुख कारण है, लेकिन सही खानपान और जीवन शैली में बदलाव करके इसे रोका और उलटा जा सकता है। मुख्य बिंदु एक, संतुलित आहार। फल, सब्जियां, साबुत अनाज और फलियों का सेवन बढ़ाना चाहिए। ये खाद्य पदार्थ प्राकृतिक antioxidants, विटामिन्स और खनिजों से भरपूर होते हैं जो हृदय को स्वस्थ रखते हैं। उदाहरण के लिए पालक, ब्रोकली और बेरीज जैसे ब्लूबेरी और स्ट्रॉबेरी हृदय स्वास्थ्य के लिए अत्यंत लाभकारी हैं। दो, संतृप्त वसा और ट्रांस वसा से बचें। तले हुए खाद्य पदार्थ, जंक फूड और उच्च वसा वाले मांस उत्पादों से परहेज करें। ये खाद्य पदार्थ आपके रक्त में कोलेस्ट्रॉल स्तर को बढ़ाते हैं, जिससे धमनियों में रुकावट हो सकती है। इसके बजाय एवोकाडो, नट्स और ओमेगा तीन फैटी एसिड से भरपूर मछली का सेवन करें। तीन, नियमित व्यायाम। दिल को स्वस्थ रखने के लिए रोजाना कम से कम 30 मिनट व्यायाम करें। एरोबिक एक्सरसाइज जैसे कि तेज चलना, दौड़ना और तैरना हृदय के लिए बेहद लाभकारी हैं। इसके अलावा योग और मेडिटेशन भी तनाव कम करने और हृदय स्वास्थ्य में सुधार करने में मदद कर सकते हैं। चार, धूम्रपान से बचें। धूम्रपान हृदय रोग का एक बड़ा कारण है, इसे तुरंत छोड़ें। धूम्रपान छोड़ने से हृदय की धमनियों में रक्त प्रवाह सुधारता है और रक्तचाप नियंत्रित रहता है। इसके अलावा सेकेंड हैंड स्मोकिंग से भी बचें, क्योंकि यह भी हृदय के लिए हानिकारक है। पाँच, अल्कोहल का सेवन सीमित करें। अधिक मात्रा में अल्कोहल का सेवन हृदय को नुकसान पहुंचा सकता है। यदि आप अल्कोहल का सेवन करते हैं तो इसे सीमित मात्रा में ही करें। रेड वाइन, जो antioxidants से भरपूर होती है, का संयमित सेवन हृदय के लिए लाभकारी हो सकता है, लेकिन अत्यधिक सेवन से बचना चाहिए। छह, नियमित स्वास्थ्य जांच। अपने रक्तचाप, कोलेस्ट्रॉल और ब्लड शुगर लेवल की नियमित जांच कराते रहें। समय समय पर डॉक्टर से परामर्श लें और कोई भी असामान्य लक्षण होने पर तुरंत चिकित्सा सहायता प्राप्त करें। सात, मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान रखें। तनाव और चिंता भी हृदय रोग के जोखिम को बढ़ा सकते हैं। मेडिटेशन, ध्यान और अन्य तनाव प्रबंधन तकनीकों का उपयोग करके मानसिक स्वास्थ्य को मजबूत बनाएं।
अध्याय दो, फेफड़ों के रोग से कैसे न मरें। फेफड़ों के रोग जैसे chronic obstructive pulmonary disease COPD और फेफड़ों का कैंसर अक्सर धूम्रपान और प्रदूषण के कारण होते हैं। इस अध्याय में फेफड़ों के स्वास्थ्य को बनाए रखने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु। एक, धूम्रपान छोड़ें। धूम्रपान से तुरंत परहेज करें। यह फेफड़ों के रोग का सबसे बड़ा कारण है। धूम्रपान छोड़ने से फेफड़ों की कार्यक्षमता में सुधार होता है और फेफड़ों का कैंसर, सीओपीडी और अन्य श्वसन रोगों का जोखिम कम होता है। दो, स्वच्छ हवा। अपने आसपास की हवा को स्वच्छ और ताजगी भरी रखें। यदि आप प्रदूषित क्षेत्र में रहते हैं तो एयर प्यूरिफायर का उपयोग करें और घर के अंदर पौधों को रखें जो हवा को शुद्ध करने में मदद कर सकते हैं। बाहर निकलते समय मास्क पहनें, खासकर तब जब हवा की गुणवत्ता खराब हो। तीन, antioxidants युक्त आहार। फल और सब्जियों का सेवन बढ़ाएं जो antioxidants से भरपूर हों। antioxidants फेफड़ों के ऊतकों की मरम्मत में मदद करते हैं और प्रदूषण के हानिकारक प्रभावों से बचाते हैं। ब्रोकली, हरी पत्तेदार सब्जियां, गाजर और विटामिन सी से भरपूर फल जैसे संतरा, अमरूद आदि लाभकारी हैं। चार, श्वसन व्यायाम। फेफड़ों की क्षमता बढ़ाने के लिए नियमित श्वसन व्यायाम करें। डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज, प्राणायाम और अन्य श्वसन तकनीकें फेफड़ों की कार्यक्षमता में सुधार करती हैं और श्वसन तंत्र को मजबूत बनाती हैं। पाँच, व्यायाम और शारीरिक गतिविधि। नियमित शारीरिक गतिविधि फेफड़ों के स्वास्थ्य के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। तेज चलना, दौड़ना, तैरना और साइकिल चलाना जैसी गतिविधियां फेफड़ों की कार्यक्षमता को बढ़ाती हैं और शरीर को ऑक्सीजन की आपूर्ति में सुधार करती हैं। छह, एलर्जी और अस्थमा प्रबंधन। यदि आपको एलर्जी या अस्थमा है तो अपने डॉक्टर एक्टर से परामर्श करें और उनकी सलाह के अनुसार उपचार लें। एलर्जी के कारणों से बचें और अस्थमा के लक्षणों को नियंत्रित रखने के लिए निर्धारित दवाओं का सेवन करें। अध्याय तीन, मस्तिष्क के रोग से कैसे न मरें। मस्तिष्क के रोग जैसे अल्जाइमर और डिमेंशिया गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं हैं। इस अध्याय में मस्तिष्क को स्वस्थ रखने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु। एक, मस्तिष्क के लिए स्वास्थ्यप्रद आहार। फल, सब्जियां, नट्स और साबुत अनाज जैसे खाद्य पदार्थ मस्तिष्क के स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होते हैं। antioxidants, ओमेगा थ्री फैटी एसिड और विटामिन ई युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन बढ़ाएं। उदाहरण के लिए अखरोट, अलसी के बीज और तैलीय मछलियां मस्तिष्क के स्वास्थ्य को बढ़ावा देती हैं। दो, मानसिक व्यायाम। मस्तिष्क को सक्रिय रखने के लिए नियमित मानसिक व्यायाम करें। पढ़ना, लिखना, पहेलियां सुलझाना और नए कौशल सीखना मस्तिष्क को सक्रिय और स्वस्थ रखने में मदद करते हैं।
तीन, शारीरिक व्यायाम। नियमित शारीरिक व्यायाम मस्तिष्क के रक्त प्रवाह को बढ़ाता है और न्यूरोजेनेसिस को बढ़ावा देता है, जो नए न्यूरॉन्स के निर्माण में मदद करता है। रोजाना कम से कम 30 मिनट की शारीरिक गतिविधि, जैसे तेज चलना, दौड़ना या योग, मस्तिष्क के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। चार, सामाजिक जुड़ाव। सामाजिक गतिविधियों में भाग लें और परिवार और दोस्तों के साथ समय बिताएं। सामाजिक जुड़ाव मस्तिष्क के स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है और डिमेंशिया के जोखिम को कम करता है। पाँच, नींद और आराम। नींद की कमी मस्तिष्क के लिए हानिकारक हो सकती है। हर रात पर्याप्त नींद लें और नियमित नींद का पैटर्न बनाए रखें। नींद मस्तिष्क की मरम्मत और पुनरुत्थान में मदद करती है। छह, तनाव प्रबंधन। अत्यधिक तनाव मस्तिष्क के लिए हानिकारक हो सकता है। तनाव कम करने के लिए मेडिटेशन, योग और ध्यान जैसी तकनीकों का उपयोग करें। तनाव को नियंत्रित रखने से मस्तिष्क के स्वास्थ्य में सुधार होता है। सात, धूम्रपान और अल्कोहल का सेवन सीमित करें। धूम्रपान और अत्यधिक अल्कोहल का सेवन मस्तिष्क के लिए हानिकारक हो सकता है। धूम्रपान छोड़ें और अल्कोहल का सेवन सीमित करें। अध्याय चार, पाचन तंत्र के कैंसर से कैसे न मरें। पाचन तंत्र के कैंसर जैसे पेट का कैंसर, कोलन कैंसर और यकृत कैंसर गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। इस अध्याय में पाचन तंत्र के स्वास्थ्य को बनाए रखने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु। एक, उच्च फाइबर युक्त आहार। साबुत अनाज, फल, सब्जियां और फलियों का सेवन बढ़ाएं। ये खाद्य पदार्थ फाइबर से भरपूर होते हैं जो पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। दो, प्रोबायोटिक्स और प्रीबायोटिक्स। प्रोबायोटिक्स जैसे कि दही और अन्य किण्वित खाद्य पदार्थ और प्रीबायोटिक्स जैसे कि केले और प्याज पाचन तंत्र के स्वास्थ्य को बढ़ावा देते हैं। ये खाद्य पदार्थ आंत में अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ाने में मदद करते हैं। तीन, रेड मीट और प्रोसेस्ड मीट से बचें। रेड मीट और प्रोसेस्ड मीट का अधिक सेवन पाचन तंत्र के कैंसर के जोखिम को बढ़ा सकता है। इसके बजाय पौधों से प्राप्त प्रोटीन स्रोतों जैसे कि बीन्स, दालें और टोफू का सेवन करें। चार, स्वस्थ वजन बनाए रखें। अधिक वजन और मोटापा पाचन तंत्र के कैंसर के जोखिम को बढ़ा सकते हैं। स्वस्थ वजन बनाए रखने के लिए संतुलित आहार और नियमित व्यायाम करें। पाँच, अल्कोहल का सेवन सीमित करें। अत्यधिक अल्कोहल का सेवन पाचन तंत्र के कैंसर के जोखिम को बढ़ा सकता है। यदि आप अल्कोहल का सेवन करते हैं तो इसे सीमित मात्रा में ही करें। छह, धूम्रपान से बचें। धूम्रपान पाचन तंत्र के कैंसर का एक बड़ा कारण है। धूम्रपान छोड़ें और सेकेंड हैंड स्मोकिंग से भी बचें।
अध्याय पाँच, संक्रमण से कैसे न मरें। संक्रमण जैसे बैक्टीरियल, वायरल और फंगल संक्रमण गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। इस अध्याय में संक्रमण से बचाव के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु। एक, अच्छी स्वच्छता। अपने हाथों को नियमित रूप से साबुन और पानी से धोएं, खासकर खाने से पहले और टॉयलेट जाने के बाद। अच्छे स्वच्छता उपायों का पालन करें, जैसे कि नियमित रूप से स्नान करना और साफ कपड़े पहनना। दो, टीकाकरण। संक्रमण से बचाव के लिए समय समय पर टीकाकरण कराएं। टीके आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करते हैं और संक्रमण से बचाव में मदद करते हैं। तीन, संतुलित आहार। फल, सब्जियां, साबुत अनाज और प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन बढ़ाएं। स्वस्थ आहार आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है और संक्रमण से लड़ने में मदद करता है। चार, पर्याप्त नींद। प्रत्येक रात पर्याप्त नींद लें। नींद आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करती है और संक्रमण से लड़ने की क्षमता को बढ़ाती है। पाँच, तनाव कम करें। अत्यधिक तनाव आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को कमजोर कर सकता है। तनाव कम करने के लिए मेडिटेशन, योग और ध्यान जैसी तकनीकों का उपयोग करें। छह, नियमित व्यायाम। नियमित शारीरिक गतिविधि आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करती है और संक्रमण से बचाव में मदद करती है। सात, संक्रमण के लक्षणों को नजरअंदाज न करें। संक्रमण के लक्षणों को नजरअंदाज न करें और तुरंत चिकित्सा सहायता प्राप्त करें। संक्रमण के शुरुआती लक्षणों का उपचार संक्रमण को बढ़ने से रोक सकता है। आठ, घर और कार्यस्थल की सफाई। अपने घर और कार्यस्थल को साफ रखें। सफाई और स्वच्छता के उपायों का पालन करें ताकि संक्रमण के प्रसार को रोका जा सके। अगले अध्यायों के विवरण के लिए कृपया बताएं। अध्याय छह, मधुमेह से कैसे न मरें। मधुमेह डायबिटीज एक प्रमुख स्वास्थ्य समस्या है जो यदि ठीक से नियंत्रित नहीं की जाती है तो यह कई गंभीर जटिलताएं पैदा कर सकती हैं। इस अध्याय में डॉक्टर Michael Greger बताते हैं कि मधुमेह को कैसे रोका जा सकता है और इसे नियंत्रित करने के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं। मुख्य बिंदु। एक, पौधों पर आधारित आहार। मधुमेह को नियंत्रित करने के लिए पौधों पर आधारित आहार बहुत ही प्रभावी है। फल, सब्जियां, साबुत अनाज और फलियों का सेवन बढ़ाएं। ये खाद्य पदार्थ उच्च फाइबर युक्त होते हैं जो रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। दो, संसाधित चीनी और परिष्कृत कार्बोहाइड्रेट से बचें। परिष्कृत शर्करा और सफ़ेद ब्रेड, पास्ता और बेकरी उत्पाद जैसे परिष्कृत कार्बोहाइड्रेट से परहेज करें।
इन खाद्य पदार्थों से रक्त शर्करा तेजी से बढ़ता है। इसके बजाय कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले खाद्य पदार्थों का चयन करें, जैसे ओटमील, क्विनोआ और ब्राउन राइस। तीन, नियमित शारीरिक गतिविधि। नियमित व्यायाम जैसे तेज चलना, दौड़ना, तैरना और साइकिल चलाना मधुमेह के प्रबंधन में मदद करता है। व्यायाम से इंसुलिन की संवेदनशीलता बढ़ती है और रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। चार, वजन नियंत्रित रखें। स्वस्थ वजन बनाए रखना मधुमेह को रोकने और नियंत्रित करने में महत्वपूर्ण है। वजन घटाने से इंसुलिन संवेदनशीलता में सुधार होता है और रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। पाँच, स्वस्थ वसा का सेवन करें। अस्वस्थ संतृप्त और ट्रांस वसा के स्थान पर स्वस्थ वसा जैसे कि एवोकाडो, नट्स और ओमेगा तीन फैटी एसिड से भरपूर मछली का सेवन करें। ये वसा दिल और संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए लाभकारी हैं। छह, तनाव कम करें। तनाव रक्त शर्करा के स्तर को बढ़ा सकता है। तनाव प्रबंधन के लिए योग, मेडिटेशन और ध्यान जैसी तकनीकों का उपयोग करें। सात, नियमित रक्त शर्करा की जांच। अपने रक्त शर्करा के स्तर की नियमित जांच कराएं और डॉक्टर के निर्देशों का पालन करें। यह सुनिश्चित करें कि आपका रक्त शर्करा स्तर सामान्य सीमा में है। आठ, दवाएं और इंसुलिन का सही उपयोग। यदि आप मधुमेह की दवा या इंसुलिन लेते हैं तो डॉक्टर के निर्देशानुसार इन्हें सही समय पर और सही मात्रा में लें। अध्याय सात, उच्च रक्तचाप से कैसे न मरें। उच्च रक्तचाप हाइपरटेंशन एक साइलेंट किलर है, क्योंकि इसके लक्षण अक्सर दिखाई नहीं देते, लेकिन यह हृदय रोग, स्ट्रोक और किडनी की बीमारी के जोखिम को बढ़ा सकता है। इस अध्याय में उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु एक, कम सोडियम का सेवन। अधिक सोडियम का सेवन उच्च रक्तचाप का मुख्य कारण है। प्रोसेस्ड फूड्स जैसे कि चिप्स, पिज्जा और डिब्बा बंद सूप में उच्च सोडियम होता है। इसके बजाय ताज़े फल, सब्जियां और घर का बना खाना खाएं। टू, पोटेशियम युक्त आहार। पोटेशियम से भरपूर खाद्य पदार्थ जैसे केले, पालक और शकरकंद रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। पोटेशियम सोडियम के नकारात्मक प्रभावों को संतुलित करता है। तीन, शारीरिक गतिविधि। नियमित व्यायाम रक्तचाप को कम करने में मदद करता है। एरोबिक व्यायाम जैसे कि तेज चलना, दौड़ना और तैरना रक्तचाप को नियंत्रित करने में प्रभावी होते हैं। चार, शराब और कैफीन का सेवन सीमित करें। अत्यधिक शराब और कैफीन का सेवन रक्तचाप बढ़ा सकता है। इनका सेवन सीमित मात्रा में करें। पांच, धूम्रपान छोड़ें। धूम्रपान रक्तचाप को बढ़ाता है और हृदय स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचाता है। धूम्रपान छोड़ें और सेकेंड हैंड स्मोकिंग से भी बचें। छह, तनाव कम करें। तनाव रक्तचाप को बढ़ा सकता है। तनाव प्रबंधन के लिए मेडिटेशन, योग और ध्यान जैसी तकनीकों का उपयोग करें।
सात, वजन कम करें। अधिक वजन और मोटापा उच्च रक्तचाप का कारण बन सकते हैं। स्वस्थ वजन बनाए रखने के लिए संतुलित आहार और नियमित व्यायाम करें। आठ, नियमित जांच और दवा। अपने रक्तचाप की नियमित जांच कराएं और डॉक्टर एक्टर द्वारा निर्देशित दवाओं का सही से सेवन करें। अध्याय आठ, जिगर के रोग से कैसे न मरें। जिगर, लिवर, शरीर का महत्वपूर्ण अंग है जो विषाक्त पदार्थों को साफ करता है और कई महत्वपूर्ण कार्य करता है। इस अध्याय में जिगर के स्वास्थ्य को बनाए रखने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु एक, शराब का सेवन सीमित करें। अत्यधिक शराब का सेवन जिगर के लिए हानिकारक हो सकता है और लीवर सिरोसिस और फैटी लीवर डिजीज का कारण बन सकता है। शराब का सेवन सीमित मात्रा में करें या पूरी तरह से परहेज करें। दो, स्वस्थ आहार, फल, सब्जियां, साबुत अनाज और स्वस्थ वसा का सेवन बढ़ाएं। ये खाद्य पदार्थ जिगर के स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करते हैं। विशेष रूप से क्रूसीफेरस सब्जियां जैसे कि ब्रोकली और गोभी जिगर को डिटॉक्सीफाई करने में सहायक होती हैं। तीन, विषाक्त पदार्थों से बचें। जिगर को नुकसान पहुंचाने वाले रसायनों और विषाक्त पदार्थों से बचें। हानिकारक रसायनों के संपर्क में आने से बचें और उपयोग के समय सुरक्षा उपायों का पालन करें। चार, हाइड्रेशन। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। पानी जिगर को विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है और जिगर के स्वास्थ्य को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पांच, नियमित व्यायाम। नियमित शारीरिक गतिविधि वजन को नियंत्रित रखने और जिगर के स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करती है। व्यायाम फैटी लीवर डिजीज के जोखिम को कम करता है। छह, हेपेटाइटिस से बचाव। Hepatitis virus A, B, C से बचाव के लिए टीकाकरण कराएं और सुरक्षित व्यवहार अपनाएं। हेपेटाइटिस जिगर के लिए गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं पैदा कर सकता है। सात, स्वस्थ वजन बनाए रखें। अधिक वजन और मोटापा फैटी लीवर डिजीज और अन्य जिगर संबंधित रोगों का कारण बन सकते हैं। स्वस्थ वजन बनाए रखने के लिए संतुलित आहार और नियमित व्यायाम करें। अध्याय नौ, रक्त कैंसर से कैसे न मरें। रक्त कैंसर जैसे ल्यूकेमिया, लिम्फोमा और मल्टीपल माइलोमा गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। इस अध्याय में रक्त कैंसर को रोकने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु एक, एंटीऑक्सीडेंट युक्त आहार। फल और सब्जियों का सेवन बढ़ाएं जो antioxidants से भरपूर हों। antioxidants शरीर को कैंसर कोशिकाओं से लड़ने में मदद करते हैं। विशेष रूप से जामुन, गाजर और पालक जैसे खाद्य पदार्थ लाभकारी होते हैं। दो, रेड मीट और प्रोसेस्ड मीट से बचें। रेड मीट और प्रोसेस्ड मीट का अधिक सेवन रक्त कैंसर के जोखिम को बढ़ा सकता है। पौधों से प्राप्त प्रोटीन स्रोतों जैसे कि बीन्स, दालें और टोफू का सेवन करें। तीन, धूम्रपान छोड़ें। धूम्रपान रक्त कैंसर का एक प्रमुख कारण है। धूम्रपान छोड़ें और सेकेंड हैंड स्मोकिंग से भी बचें।
चार, स्वस्थ वजन बनाए रखें। स्वस्थ वजन बनाए रखना कैंसर के जोखिम को कम करने में मदद करता है। वजन घटाने के लिए संतुलित आहार और नियमित व्यायाम करें। फाइव, रसायनों से बचें। हानिकारक रसायनों के संपर्क में आने से बचें। कैंसर के जोखिम को कम करने के लिए सुरक्षात्मक उपाय अपनाएं। छह, नियमित जांच। समय समय पर स्वास्थ्य जांच कराएं और रक्त कैंसर के लक्षणों पर ध्यान दें। रक्त कैंसर के शुरुआती लक्षणों का पता लगाने और उपचार कराने से सफलता की संभावना बढ़ जाती है। अध्याय दस, गुर्दे की बीमारी से कैसे न मरें। गुर्दे, किडनी शरीर के विषाक्त पदार्थों को साफ करते हैं और महत्वपूर्ण कार्य करते हैं। इस अध्याय में गुर्दे की बीमारियों को रोकने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु एक, पर्याप्त हाइड्रेशन। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। पानी गुर्दों को विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है और गुर्दों के स्वास्थ्य को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दो, नमक का सेवन सीमित करें। अत्यधिक नमक का सेवन गुर्दों के लिए हानिकारक हो सकता है और उच्च रक्तचाप का कारण बन सकता है। नमक का सेवन सीमित मात्रा में करें। तीन, स्वस्थ आहार। फल, सब्जियां, साबुत अनाज और स्वस्थ वसा का सेवन बढ़ाएं। ये खाद्य पदार्थ गुर्दों के स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करते हैं। चार, नियमित व्यायाम। नियमित शारीरिक गतिविधि वजन को नियंत्रित रखने और गुर्दों के स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करती है। व्यायाम गुर्दों के स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। पाँच, रक्त शर्करा और रक्तचाप को नियंत्रित रखें। मधुमेह और उच्च रक्तचाप गुर्दों की बीमारियों का मुख्य कारण है। अपने रक्त शर्करा और रक्तचाप को नियंत्रित रखने के लिए संतुलित आहार और नियमित व्यायाम करें। सिक्स, धूम्रपान छोड़ें। धूम्रपान गुर्दों के लिए हानिकारक है और गुर्दों की बीमारियों का कारण बन सकता है। धूम्रपान छोड़ें और सेकेंड हैंड स्मोकिंग से भी बचें। सात, नियमित जांच। समय समय पर स्वास्थ्य जांच कराएं और गुर्दों की बीमारियों के लक्षणों पर ध्यान दें। गुर्दों की बीमारियों के शुरुआती लक्षणों का पता लगाने और उपचार कराने से सफलता की संभावना बढ़ जाती है। अध्याय ग्यारह, स्तन कैंसर से कैसे न मरें। स्तन कैंसर महिलाओं में एक सामान्य कैंसर है, लेकिन इसे रोका जा सकता है और शुरुआती चरण में इलाज किया जा सकता है। इस अध्याय में स्तन कैंसर को रोकने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु एक, स्वस्थ आहार, फल, सब्जियां, साबुत अनाज और स्वस्थ वसा का सेवन बढ़ाएं। ये खाद्य पदार्थ स्तन कैंसर के जोखिम को कम करते हैं। विशेष रूप से ब्रोकली, गोभी और अन्य क्रूसिफेरस सब्जियां लाभकारी होती हैं। दो, वजन नियंत्रित रखें। अधिक वजन और मोटापा स्तन कैंसर का जोखिम बढ़ा सकते हैं। स्वस्थ वजन बनाए रखने के लिए संतुलित आहार और नियमित व्यायाम करें। तीन, नियमित व्यायाम। नियमित शारीरिक गतिविधि स्तन कैंसर के जोखिम को कम करती है। हर सप्ताह कम से कम 150 मिनट की मध्यम तीव्रता की एरोबिक गतिविधि करें। चार, अल्कोहल का सेवन सीमित करें। अत्यधिक अल्कोहल का सेवन स्तन कैंसर का जोखिम बढ़ा सकता है। यदि आप अल्कोहल का सेवन करते हैं तो इसे सीमित मात्रा में ही करें। पाँच, स्तनपान। स्तनपान स्तन कैंसर के जोखिम को कम करने में मदद करता है। यदि संभव हो तो बच्चे को स्तनपान कराएं। छह, धूम्रपान छोड़ें। धूम्रपान स्तन कैंसर का जोखिम बढ़ा सकता है। धूम्रपान छोड़ें और सेकेंड हैंड स्मोकिंग से भी बचें। सात, नियमित जांच और मैमोग्राफी। समय समय पर स्वास्थ्य जांच कराएं और नियमित मैमोग्राफी कराएं। स्तन कैंसर के शुरुआती लक्षणों का पता लगाने और उपचार कराने से सफलता की संभावना बढ़ जाती है। अध्याय बारह, आत्महत्या अवसाद से कैसे न मरें। आत्महत्या और अवसाद गंभीर मानसिक स्वास्थ्य समस्याएं हैं। इस अध्याय में मानसिक स्वास्थ्य को सुधारने और आत्महत्या के जोखिम को कम करने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु। एक, मानसिक स्वास्थ्य का ख्याल रखें। अपनी भावनाओं को समझें और मानसिक स्वास्थ्य का ख्याल रखें। आवश्यकता पड़ने पर मानसिक स्वास्थ्य विशेषज्ञ से सलाह लें। दो, सामाजिक समर्थन। सामाजिक संबंध और समर्थन अवसाद को कम करने में मदद करते हैं। अपने दोस्तों और परिवार के साथ समय बिताएं और सामाजिक गतिविधियों में शामिल हों। तीन, स्वस्थ आहार। स्वस्थ आहार मानसिक स्वास्थ्य को सुधारने में मदद करता है। फल, सब्जियां, साबुत अनाज और ओमेगा तीन फैटी एसिड से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन करें। चार, नियमित व्यायाम। नियमित शारीरिक गतिविधि अवसाद को कम करती है और मानसिक स्वास्थ्य को सुधारती है। हर दिन कम से कम तीस मिनट व्यायाम करें। पाँच, पर्याप्त नींद। पर्याप्त नींद मानसिक स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। प्रत्येक रात कम से कम सात आठ घंटे की नींद लें। छह, तनाव प्रबंधन। तनाव प्रबंधन के लिए मेडिटेशन, योग और ध्यान जैसी तकनीकों का उपयोग करें। अत्यधिक तनाव अवसाद का कारण बन सकता है। सात, आत्महत्या के संकेतों को समझें। आत्महत्या के संकेतों को समझें और उन्हें गंभीरता से लें। यदि आप या आपका कोई प्रिय आत्महत्या के विचार कर रहा है तो तुरंत मदद प्राप्त करें। अध्याय तेरह, प्रोस्टेट कैंसर से कैसे न मरे। प्रोस्टेट कैंसर पुरुषों में एक सामान्य कैंसर है, लेकिन इसे रोका जा सकता है और शुरुआती चरण में इलाज किया जा सकता है। इस अध्याय में प्रोस्टेट कैंसर को रोकने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु एक, स्वस्थ आहार, फल, सब्जियां, साबुत अनाज और स्वस्थ वसा का सेवन बढ़ाएं। ये खाद्य पदार्थ प्रोस्टेट कैंसर के जोखिम को कम करते हैं। विशेष रूप से टमाटर, सोया और ग्रीन टी लाभकारी होती हैं। दो, वजन नियंत्रित रखें।
अधिक वजन और मोटापा प्रोस्टेट कैंसर का जोखिम बढ़ा सकते हैं। स्वस्थ वजन बनाए रखने के लिए संतुलित आहार और नियमित व्यायाम करें। तीन, नियमित व्यायाम। नियमित शारीरिक गतिविधि प्रोस्टेट कैंसर के जोखिम को कम करती है। हर सप्ताह कम से कम 150 मिनट की मध्यम तीव्रता की एरोबिक गतिविधि करें। चार, अल्कोहल का सेवन सीमित करें। अत्यधिक अल्कोहल का सेवन प्रोस्टेट कैंसर का जोखिम बढ़ा सकता है। यदि आप अल्कोहल का सेवन करते हैं तो इसे सीमित मात्रा में ही करें। पाँच, धूम्रपान छोड़ें। धूम्रपान प्रोस्टेट कैंसर का जोखिम बढ़ा सकता है। धूम्रपान छोड़ें और सेकेंड हैंड स्मोकिंग से भी बचें। छह, नियमित जांच। समय समय पर स्वास्थ्य जांच कराएं और प्रोस्टेट कैंसर के शुरुआती लक्षणों पर ध्यान दें। प्रोस्टेट कैंसर के शुरुआती लक्षणों का पता लगाने और उपचार कराने से सफलता की संभावना बढ़ जाती है।
अध्याय चौदह, पार्किंसन रोग से कैसे न मरे। पार्किंसन रोग एक न्यूरोलॉजिकल बीमारी है जो मस्तिष्क के उस हिस्से को प्रभावित करती है जो गति को नियंत्रित करता है। इस अध्याय में पार्किंसन रोग को रोकने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु। वन, antioxidants युक्त आहार। फल और सब्जियों का सेवन बढ़ाएं जो antioxidants से भरपूर हों। antioxidants मस्तिष्क कोशिकाओं की सुरक्षा करते हैं। विशेष रूप से जामुन, गाजर और पालक जैसे खाद्य पदार्थ लाभकारी होते हैं। दो, नियमित व्यायाम। नियमित शारीरिक गतिविधि पार्किंसन रोग के जोखिम को कम करती है। व्यायाम मस्तिष्क स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। तीन, स्वस्थ वसा का सेवन करें। ओमेगा तीन फैटी एसिड से भरपूर खाद्य पदार्थ जैसे कि मछली, अलसी के बीज और अखरोट का सेवन करें। ये वसा मस्तिष्क के लिए लाभकारी होते हैं। चार, धूम्रपान छोड़ें। धूम्रपान पार्किंसन रोग का जोखिम बढ़ा सकता है। धूम्रपान छोड़ें और सेकेंड हैंड स्मोकिंग से भी बचें। पाँच, विषाक्त पदार्थों से बचें। हानिकारक रसायनों और विषाक्त पदार्थों से बचें जो मस्तिष्क कोशिकाओं को नुकसान पहुंचा सकते हैं। सुरक्षात्मक उपाय अपनाएं। छह, पर्याप्त नींद। पर्याप्त नींद मस्तिष्क स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। प्रत्येक रात कम से कम सात आठ घंटे की नींद लें। सात, मानसिक गतिविधियां। मानसिक रूप से सक्रिय रहें। मानसिक गतिविधियां जैसे कि पढ़ना, पहेली हल करना और नई चीजें सीखना मस्तिष्क स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होती हैं। अध्याय पंद्रह, चिकित्सा हस्तक्षेप से कैसे न मरे। चिकित्सा हस्तक्षेप कभी-कभी हानिकारक हो सकते हैं और अप्रत्याशित दुष्प्रभाव पैदा कर सकते हैं।
इस अध्याय में चिकित्सा हस्तक्षेप से बचने के उपाय बताए गए हैं। मुख्य बिंदु। एक, आवश्यक चिकित्सा जांच। केवल आवश्यक चिकित्सा जांच और प्रक्रियाएं कराएं। अनावश्यक परीक्षण और प्रक्रियाएं दुष्प्रभाव और जटिलताओं का जोखिम बढ़ा सकते हैं। दो, दवाओं का सही उपयोग। दवाओं का सही उपयोग करें और डॉक्टर एक्टर के निर्देशों का पालन करें। स्वयं से दवाओं का सेवन न करें और ओवर द काउंटर दवाओं का उपयोग सावधानीपूर्वक करें। तीन, वैकल्पिक चिकित्सा। वैकल्पिक चिकित्सा के बारे में जानकारी प्राप्त करें और प्राकृतिक उपायों का उपयोग करने पर विचार करें। प्राकृतिक उपचार दुष्प्रभाव के बिना लाभ प्रदान कर सकते हैं। चार, डॉक्टर से संवाद। अपने डॉक्टर से खुलकर संवाद करें और अपनी सभी स्वास्थ्य चिंताओं पर चर्चा करें। यह सुनिश्चित करें कि आप अपने उपचार योजना को समझते हैं। पाँच, दूसरी राय लें। यदि आवश्यक हो तो दूसरी राय प्राप्त करें। यह सुनिश्चित करने में मदद कर सकता है कि आप सही उपचार प्राप्त कर रहे हैं। अध्याय सोलह, Dr. Greger का डेली डोजन। इस अध्याय में Dr. Greger ने रोजाना सेवन किए जाने वाले खाद्य पदार्थों की सूची दी है, जिन्हें वह डेली डोजन कहते हैं। ये खाद्य पदार्थ स्वास्थ्य को बनाए रखने और बीमारियों से बचने में मदद करते हैं। मुख्य बिंदु। एक, फल। रोजाना ताज़े फलों का सेवन करें। फल विटामिन, मिनरल्स और antioxidants से भरपूर होते हैं। दो, सब्जियां। रोजाना विभिन्न रंगों की सब्जियों का सेवन करें। विशेष रूप से क्रूसिफेरस सब्जियां जैसे कि ब्रोकली और हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे कि पालक लाभकारी होती हैं। थ्री, साबुत अनाज। साबुत अनाज जैसे कि ब्राउन राइस, क्विनोआ और ओटमील का सेवन करें। ये फाइबर और पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। चार, फलियां। फलियां जैसे कि बीन्स, दालें और चना प्रोटीन और फाइबर का अच्छा स्रोत हैं। इन्हें अपने आहार में शामिल करें। फाइव, नट्स और बीज। नट्स और बीज जैसे कि अखरोट, बादाम और चिया बीज स्वस्थ वसा और पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। छः, मसाले। मसाले जैसे कि हल्दी, अदरक और लहसुन एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होते हैं और स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होते हैं। सेवन, हाइड्रेशन। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं और हाइड्रेटेड रहें। हाइड्रेशन स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। आठ, नियमित व्यायाम। नियमित शारीरिक गतिविधि स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करती है। हर दिन कम से कम तीस मिनट व्यायाम करें। नौ, पर्याप्त नींद। पर्याप्त नींद स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। प्रत्येक रात कम से कम सात आठ घंटे की नींद लें। दस, तनाव प्रबंधन। तनाव प्रबंधन के लिए मेडिटेशन, योग और ध्यान जैसी तकनीकों का उपयोग करें।
अत्यधिक तनाव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। Dr. Greger की डेली डोजन स्वस्थ जीवन शैली को अपनाने और बीमारियों से बचने के लिए एक व्यापक मार्गदर्शिका है। इन खाद्य पदार्थों और जीवन शैली उपायों को अपनाकर आप अपने स्वास्थ्य को सुधार सकते हैं और बीमारियों से बच सकते हैं।